So hey guys welcome back our YouTube channel I for information. तो गाइस अगर आप भी बिहार स्टेट के अंतर्गत आते हैं तो आपको राशन कार्ड बनाने के लिए आरटीपीएस काउंटर का दौरा लगाना पड़ता होगा। तो ऐसे में आपका राशन कार्ड जो है प्रपत्र क या ख भर करके आरटीपीएस काउंटर में आपको जमा करना पड़ता था, ठीक है। तो अब आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि आप आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं राशन कार्ड के लिए, ठीक है। तो आप किस तरह से आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, राशन कार्ड के लिए, तो मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा, ठीक है। तो आप इस वीडियो में मेरे साथ आज कंप्लीट बने रहिएगा, तो सारी चीज़ आपको बारीकी से समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि गाइस आप मेरे इस स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक पे, पेपर का कटिंग है, हिंदुस्तान पेपर का कटिंग है, ठीक है। तो जिसमें बताया गया है कि नए राशन कार्ड के लिए अब ऑनलाइन आवेदन होगा, ठीक है। तो कोरोना काल में राशन कार्ड के लिए लाभुकों को अब आरटीपीएस काउंटर का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। तो गाइस आप को यहाँ कोरोना काल को देखते हुए, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग का जो मेंटेनेंस होता है वह देखते हुए आप ऑनलाइन आवेदन का सिस्टम यहाँ तैयार किया जा रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि इसको लेकर आपूर्ति विभाग ने निर्देश जारी किया है। नए राशन कार्ड के लिए लाभुकों को विभाग के द्वारा जा, द्वारा जारी वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए वेबसाइट पर यह स्टेप में मांगी गई सूचना अपलोड करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं गाइस, ऑनलाइन आवेदन के बाद मोबाइल पर आएगा मैसेज। तो आप किस तरह से आवेदन करिएगा, तो यहाँ स्टेप स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। इसमें लाभुकों का रजिस्ट्रेशन, लॉग इन, आवेदन का डिटेल, परिवार में सदस्यों की कुल संख्या, मांगे गए कागजात अपलोड करने के बाद सबमिट करना होगा, ठीक है। तो आवेदन सबमिट होने के बाद आवेदक के मोबाइल नंबर पर उस इसका एसएमएस आएगा, जिससे आवेदन आपूर्ति विभाग की साइट पर चला जाएगा चला जाएगा। इसके बाद विहित प्रक्रिया के बाद लाभुकों को नया राशन कार्ड संबंधित अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा जारी किया जाएगा। तो जो भी राशन कार्ड होता है दोस्तों, वह अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा जारी किया जाता जाता है और उसी के तहत आपको मिलता है, ठीक है, एसडीओ के तहत। तो आ, किस किस को राशन कार्ड नहीं मिलेगा, तो यहाँ साफ साफ बताया गया, गया है कि इन लोगों को नहीं मिलेगा इसका लाभ, जिनके पास रेफ्रिजरेटर हो और कंक्रीट का मकान हो, ठीक है, पक, पक्के का घर हो, तीन कमरा हो, ये सारी चीज़ जिसके पास हो उसको राशन कार्ड का आवेदन करने को नहीं मिलेगा, जैसा कि यहाँ बताया गया है। तो गाइस आप जब पेपर कटिंग को पढ़िएगा तो नीचे साफ साफ लिखा गया है कि ज़िले में है, ज़िले में पहले से कुल लाभुकों की संख्या चवालीस लाख उनसठ हज़ार सात सौ तिहत्तर है। इसमें पी H S, ये सब जितने कार्ड के प्रकार है वो दिया गया है, जैसे कि आप पढ़ सकते हैं गाइस। तो गाइस आप किस तरह से आवेदन करिएगा, किस साइट से करिएगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि गाइस मैं यहाँ क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हूँ, ठीक है, तो उसमें मैं टाइप किया हूँ service online dot Bihar dot G O V dot in, ठीक है। तो आपको भी इसी तरह टाइप करना है। तो यहाँ आपको ऑनलाइन आवेदन का ऑप्शन देखने को मिलता है और जब इस पर आप प्रेस करते हैं तो यहाँ आर टी पी एस सेवाएँ देखने को मिलता है। सिंपल सा इस पर आपको प्रेस करना होता है। जैसे आप इसमें प्रेस कीजिएगा तो इसका जो लिंक है वो उभर करके सामने आएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग की सेवाएं, सिंपल सा इस पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ बताया गया है कि नया राशन कार्ड जारी करने के लिए आवेदन। सिंपल सा इस पर क्लिक कीजिएगा तो कमिंग सून बताया जा रहा है, मतलब कि दोस्तों अभी लिंक एक्टिव नहीं किया गया, अभी निर्देश ही जारी किया गया है, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं राशन कार्ड में सुधार के लिए आवेदन, दो लिंक जारी किया गया है गाइस। तो आपको अब आर टी पी एस काउंटर की दौरा नहीं करना पड़ेगा, अब आप घर बैठे ऑनलाइन आवेदन आसानी से कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल या लैपटॉप से, ठीक है। तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए दोस्तों मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।